दोस्तों, मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूं और कल हमारे सीएम ने ये अनाउंस कर दिया है कि आज से, जो कि आज 23 तारीख है मार्च की 2020 की, तो आज से लेके 31 मार्च 2020 के जो 12 बजे रात तक है वो कंप्लीट Lockdown है। और you won't believe, जहां पर भी मैं अपने फ्रेंड से बात कर रहा हूं या मैं अपने रिलेटिव से बात कर रहा हूं या मैं अपने घर में देख रहा हूं, तो लोग जनरली खाली बैठे हैं, वो कुछ काम नहीं कर रहे। प्लस साथ में अगर देखा जाए तो कई घंटे तक न्यूज़ देख रहे हैं। और न्यूज़ में मैंने जनरली क्या देखा है कि एक ही चीज़ बार बार रिपीट हो रही है। तो मेरा कहने का मतलब सिर्फ यह है इस वीडियो के थ्रू कि खाली ना बैठें, इस टाइम को आप यूटिलाइज करें जितना हो सके। और ये जो 8 दिन है इसके बाद बहुत चेंज अपनी लाइफ में ला सकते हैं। और हो सकता है कि ये Lockdown थोड़ा आगे बढ़े, मैं भी नहीं चाहता कि ऐसा हो, बट इन केस हो तो हम अपने टाइम को यूटिलाइज करें। तो इस वीडियो में मैं आपको 5 ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिसके थ्रू आप अपने टाइम को बहुत अच्छे से प्रैक्टिकली यूज कर सकते हैं और या तो कोई एक नया स्किल डेवलप कर सकते हैं या नई एक अर्निंग का सोर्स क्रिएट कर सकते हैं। मैं हूं Lokesh Lalwani, Microsoft certified corporate trainer, और आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में Learn with lokesh lalwani. तो गाइस चलिए देखते हैं कि वो 5 तरीके कौन से हैं जिससे हम ये Lockdown का जो फ्री टाइम है हम यूटिलाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो पहला तरीका है वो है Sell your skill. बिल्कुल सही सुना आपने। I know कि आप में कोई ना कोई स्किल जरूर है जिसको आप डेली बेसिस पे यूज करते हैं। सपोज अगर आप फाइनेंस या अकाउंट्स में जॉब करते हैं या एचआर में जॉब करते हैं, एडमिन में जॉब करते हैं, तो आपके पास एक स्किल सेट है जिसका यूज करके वो आप जॉब को एग्जीक्यूट करते हैं। तो देखिए, ये जरूरी नहीं है कि वो जो स्किल है आप फिजिकली ही अपना यूज करें, ये आप ऑनलाइन वर्चुअली भी यूज कर सकते हैं। मैंने अपने लास्ट वीडियो में ऑलरेडी बताया था कि कैसे आप उन सब चीज़ों को यूज कर सकते हो। मैं एक बार फिर आपको बता दूं, सिंपल सी बात यह है कि आप दो तरीके से इसको यूज कर सकते हैं। पहला, अगर आपने कोई जो स्किल है जिस पे आपने महारत हासिल करी है उसके लिए या तो आप लोगों को सिखा सकते हैं, टीच कर सकते हैं ऑनलाइन। दूसरा तरीका क्या है कि या तो आप फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं, जैसे अकाउंट्स में भी, फाइनेंस में भी आप क्या कर सकते हैं कि बैलेंस शीट बनाने का या XYZ कोई भी एक चीज़ बनाने का आप एक जो प्रोजेक्ट है वो ले सकते हैं ऑनलाइन। उसके लिए जो वेबसाइट्स होती हैं वो होती है freelancer.com, upwork.com, people per hour। वो उसके लिंक जो है मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में डाले हैं, आप वहां से देख सकते हैं। वहां पर जाकर आप ऑनलाइन प्रोजेक्ट ले सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं जो कि मैंने कल ही वीडियो में बताया था। एक वेबसाइट थी which is teacher on, जिस पे टीच भी करते हैं और प्रोजेक्ट भी आते हैं। आज मैं दिन में बैठा था, मेरे पास एक कनाडा से प्रोजेक्ट मिला, मैंने उसके लिए बिड किया और मुझे वो प्रोजेक्ट मिला। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये उसका स्क्रीनशॉट है। तो मैंने वो प्रोजेक्ट लिया और आप देखते हैं कि पर आवर इनकम उसमें थी $72। वो 3 घंटे का प्रोजेक्ट था, मैंने 3 घंटे में कंप्लीट करके दे दिया। उसके बाद अब मैं ये वीडियो ही बना रहा हूँ। तो मैंने अपना जो टाइम है ये दो चीज़ों में आज यूटिलाइज़ किया है, प्लस मेरा एक ऑलरेडी लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट चल रहा है, उसके ऊपर भी काम चल रहा है। तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि वेज बहुत हैं, ये ज़माना ऑनलाइन का है और आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, सेकंड वे है कि convert your hobby into a profession.
देखिए, I know कि अगर आप बात करते हैं अपनी एग्जिस्टिंग स्किल की, ठीक है, अगर आपको लगता है कि उसमें कोई जॉब अवेलेबल नहीं है या नहीं कर सकते। अब बात आती है आपके पैशन की या हॉबी की। अगर आप में कोई हॉबी है, जैसे आप ट्रैवल करना बहुत पसंद करते हैं जो कि अभी पॉसिबल नहीं है और हमें करना भी नहीं चाहिए, या आप कुकिंग बहुत पसंद करते हैं, तो उससे रिलेटेड आप क्या कर सकते हैं कि आप एक ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं जिसमें आप अपनी नॉलेज को शेयर कर सकते हैं उस ब्लॉग के थ्रू। देखिए, अभी आपके पास ये 8 दिन का टाइम है, उस केस में आप ब्लॉग क्रिएट करें। आप ऑनलाइन अगर सर्च करते हैं that how to create a blog, आपके पास सारी चीज़ें वहाँ अवेलेबल होती हैं और बहुत ही नॉमिनल या फ्री में आप ब्लॉग अपने क्रिएट कर सकते हैं और अपनी नॉलेज उसके पास शेयर कर सकते हैं। आपको कोई टेक्निकल स्किल की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपनी हॉबी से रिलेटेड कंटेंट क्रिएट करना है और उस पर डालना है। तो जब आप 8 दिन बाद अपने ऑफिस या नॉर्मल रूटीन पे जाते हैं तो आपके पास ऑलरेडी अपना एक ब्लॉग होगा जिसके ऊपर कुछ आर्टिकल्स आपके होंगे और रेगुलर बेसिस पे आप उसके ऊपर आर्टिकल डालें वंस इन अ वीक और वंस अ मंथ, जिससे वो ब्लॉग आपका रहेगा आपके पास। इससे आपके पास दो फायदे होते हैं, एक, अपनी नॉलेज को शेयर कर रहे हैं, दूसरा, इससे आप अफिलिएट मार्केटिंग भी कर सकते हैं। बहुत से लोग ये काम करते हैं, बहुत से लोगों का एक्चुअल में बिजनेस है। वो क्या करते हैं, अपनी नॉलेज को शेयर करते हैं और जो उससे रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं या सर्विसेज हैं उनका लिंक अपने ब्लॉग में या वीडियोस में डालते हैं, जिससे सेल होने पे उनको एक कमीशन मिलता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि अफिलिएट मार्केटिंग डिटेल में क्या होता है, कैसे यूज़ होता है, आप गूगल पे सर्च करें, आपको बहुत वीडियोस मिल जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि मैं उसके ऊपर कोई वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसके ऊपर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। दोस्तों, तीसरा तरीका है अपग्रेड your skill. जी हाँ, आपके पास ऑलरेडी जो स्किल है जिसमें आप काम करते हैं, जिसको यूज़ करके आप अपने काम को एग्जीक्यूट करते हैं, अब उसको अपग्रेड करिए। We know that कि हर एक जॉब में, हर एक स्किल में कोई ना कोई अपग्रेडेशन आती रहती है, कोई अपडेट्स आती रहती हैं। तो इस 8 दिनों में या ये जो खाली टाइम हमारे पास है, आप उसको अपग्रेड करिए। तो जब आप मार्केट में जाएंगे इन दिनों के बाद, तो आप देखेंगे कि वो स्किल कितना ज़्यादा अपग्रेड हो चुका है, कितना आपको फ़ायदा होने वाला है उससे। देखिए, मैंने रियलाइज़ किया कल जब मैं बैठा था तो मुझे लग रहा था कि मेरे में किस चीज़ की कमी है। तो जब मैंने ये सर्च किया, अपने अंदर ढूंढा, तो मुझे ये दिखाई दिया कि कहीं ना कहीं मेरे जो नेगोशिएशन स्किल्स हैं वो बेटर नहीं है। एंड ट्रस्ट मी, मैंने क्या किया, सिंपली मैंने सर्च किया कि कोई एक ऑनलाइन कोर्स है उसके ऊपर, तो मुझे यूडेमी पे वो कोर्स मिला। और जब मैं उस कोर्स के ऊपर गया तो मैंने उसको बाय किया और कल मैं उसको 1 घंटा मैंने उसको पढ़ा। आज भी मैंने 1 घंटा पढ़ा और ऐसे ही अगले 6 दिन में, 8 दिन में वो मैं कोर्स कंप्लीट कर लूँगा। तो मेरे पास इस खाली टाइम में एक स्किल डेवलप हो गया या मैंने अपने को अपग्रेड कर दिया। जब नेक्स्ट टाइम मैं कोई एक डील करने जाता हूँ या कोई ट्रेनिंग असाइनमेंट मिलता है तो उसमें मैं अच्छा नेगोशिएट कर पाऊँगा, जिससे मेरे पास फ्यूचर अर्निंग इंक्रीज होगी और लॉजिकल आएगी। इसी तरह आप कोई ना कोई स्किल को अपग्रेड कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं।
दोस्तों फोर्थ वे है रीड अ बुक। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं पर्सनली स्पीकिंग मैं पहले बुक्स नहीं पढ़ता था, बट रिसेंटली मैंने आदत डाली है। मैंने बुक पढ़ी है बट एक्सेल रिलेटेड पढ़ी है, which is technical book. लेकिन लाइफ चेंजिंग जो बुक्स होती है, लाइफ वैल्यूज़ की जो बुक होती है, वो मैं नहीं पढ़ता था। रिसेंटली मैंने स्टार्ट करी और मैं आपको बुक का नाम बताता हूँ जो मैंने यूज़ करी, मैंने पढ़ी, वो है ईट that frog. जो इनके ऑथर हैं वो है ब्रायन ट्रेसी। देखिए मेरे साथ एक प्रॉब्लम बहुत होती थी, मैं काम को बहुत टालता था, मैं थोड़ा लेजी था और मेरा काम थोड़ा ऑर्गेनाइज नहीं होता था। तो मैं कुछ ऐसा ढूंढ रहा था जिससे कि मैं समझ पाऊँ ये चीज़ किसी एक्सपर्ट से, और बुक से बढ़िया एक्सपर्ट हमें और क्या मिलेगा। तो जब मुझे बुक मिली उसके अंदर ऑलरेडी ये वे समझाई हुई है कि आप कैसे प्रोक्रेस्टिनेशन को अवॉइड कर सकते हैं, मतलब काम को टालने से अवॉइड कर सकते हैं, और कैसे इंपॉर्टेंट काम को आप पहले कर सकते हैं और अपने काम को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो मैं सिर्फ इस बुक की बात नहीं कर रहा, आप कोई भी बुक, आप गूगल पे जाइए, सर्च करिए कि टॉप 10 वैल्यू एडिशन बुक्स कौन सी है, उनमें से कोई भी आप एक बुक उठाइए और इन 8 दिनों में पढ़िए। अगर आपको लगता है कि बुक पढ़ना बहुत बोरिंग हो जाता है, कोई बात नहीं, आप ऑडियो बुक लीजिए। आपको पता है आजकल ऑडियो बुक्स होती हैं, सिर्फ हेडफोन लगाया और आपके पास पूरी नॉलेज आ गई। अगर आपको लगता है वो भी बहुत लेंदी होती है, 2-2.5 घंटे की, भाई मेरे पास इतना नहीं है, मैं नहीं कर पाऊंगा, उसकी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आजकल बहुत से बहुत अच्छे यूट्यूबर्स हैं, जैसे मैं एक रेफरेंस देता हूँ, सीकन, इनके चैनल पे आप जाते हैं तो ये डेली बेसिस पे बुक की समरीज डालते हैं। 10 से 12 मिनट की समरीज होती हैं, आपको पूरी बुक का सार मिल जाएगा। बट फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा, जब आपका इंटरेस्ट बने तो आप बुक ज़रूर पढ़िए, आपकी लाइफ चेंज होगी, I can guarantee you that. दोस्तों लास्ट वे है अपना एक यूट्यूब चैनल क्रिएट करना। बिल्कुल सही सुना आपने, ये कुछ मुश्किल काम नहीं है, बहुत ईजी है। और सबसे बेस्ट पार्ट क्या होता है, मुझे बहुत सुकून मिलता है कि मैं अपनी नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो जो भी आपकी नॉलेज एरिया है, आप ट्राई करो दूसरों के साथ शेयर करो, दूसरों को मोटिवेट करो, उससे बहुत फ़ायदा आपको ही मिलेगा, आपकी लाइफ भी चेंज होगी, प्लस जितने भी लोग उस चैनल से जुड़े हुए हैं उनकी भी लाइफ चेंज होगी। It's not about the number of subscribers that you have on your channel, I'm telling you that. आपको सिर्फ ये समझना है, आपको सिर्फ ये माइंडसेट रखना है कि किसी एक बंदे की लाइफ में भी थोड़ा सा चेंज आता है, it makes sense for you, for your content, for the efforts that you are putting to create the content. तो दोस्तों ये थी वो 5 वेज जिसके थ्रू आप अपने ये खाली टाइम को, जो Lockdown का टाइम है ड्यूरिंग the corona virus, अपने आप टाइम को यूज़ कर सकते हैं सही चीज़ में। और एक चीज़, एक मैसेज मैं कन्वे करना चाहता हूँ। देखिए हमारी गवर्नमेंट ने कलेक्टिवली ये डिसीजन लिया है Lockdown का। अब आप समझिए कि एक बहुत हायर अथॉरिटी अगर ये चीज़ कह रही है, इसका मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बट अगर मैं देखूं अभी भी अपने सराउंडिंग में, तो मैं देख रहा हूं कि कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, बहुत से पेरेंट्स अपने बच्चों को ट्यूशन्स में भेज रहे हैं। अब आप देखिए ट्यूशन में क्या होता है, एक रूम होता है जहाँ पर कई सारे बच्चे बैठे होते हैं, ये ठीक नहीं है। आप उस चीज़ को अवॉइड करिए और मैसेज भी स्प्रेड करिए कि ऐसा ना करें। चीज़ों को समझिए, बहुत ही सीरियस है, हमें इस चीज़ को रोकना है मिलके।
मुझे बहुत अच्छा लगा जब पीएम मोदी जी ने बताया कि we should appreciate the doctors and the teams who is there in this hard time, जो हमें हेल्प कर रही है उनके लिए। कल 5 बजे हम लोगों ने अप्रिशिएट किया, सब लोग अपनी बालकनी में आए, हमने क्लैप किया, ताली बजाई एंड ऑल। तो हमने भी किया, बहुत ही अच्छा लगा। ये देख के लगता है कि हम लोग साथ में हैं, लेकिन इसको हमें बढ़ाना है आगे। That was not the win, it was just a starting to prevent the corona virus. तो I hope आपको ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूं। और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और शेयर करिए। टेक केयर दोस्तों, stay healthy, stay fit, bye bye.